क्या कभी आपने rsi का इंडिकेटर इस्तेमाल करके ट्रेडिंग की है? क्या आप rsi के बारे में, उसकी फंक्शनिंग के बारे में और stock market में उसकी इंपॉर्टेंस के बारे में जानते हैं? क्या आपको पता है कि आप rsi के इंडिकेटर को इस्तेमाल कर सकते हैं बहुत आसानी से और अपनी ट्रेडिंग को बहुत ज़्यादा प्रॉफिटेबल बना सकते हैं? अगर आपको नहीं पता rsi क्या होता है तो चलिए मैं आपको बताता हूँ। rsi एक stock market का इंडिकेटर है जिसको हम अपनी स्टॉक ट्रेडिंग के लिए इस्तेमाल करते हैं। इसका पूरा नाम होता है Relative Strength Index और ये एक ऑसिलेटर विंडो में दिखाई देने वाला इंडिकेटर है, यानी कि जैसे आपने पल्स रीडिंग देखी होती है उस तरीके से ये दिखता है और चार्ट में नीचे की साइड दिखता है कैंडल्स। तो चलिए जानते हैं कैसे काम करता है rsi indicator. आज के इस वीडियो में मैं आपको दूंगा rsi की पूरी जानकारी। मैं हूं आपका दोस्त प्रवीण राणा और आप देखना शुरू कर चुके हैं algocrab का वीडियो ट्यूटोरियल। साथ ही साथ मैं आपको ये भी बताऊंगा कि अगर आप ऑटोमेटिक ट्रेडिंग करना चाहते हैं तो किस तरीके से कर सकते हैं, लेकिन उससे पहले
algo crab के चैनल को सब्सक्राइब करो और बेल आइकन दबाओ।
तो अभी जो आप मेरी स्क्रीन पे देख रहे हैं ना, ये एक Charting Software है। ब्रोकर के प्लेटफॉर्म पे भी इस तरीके से चार्टिंग आप देख सकते हैं। किसी भी ब्रोकर का आपके पास अकाउंट हो, चाहे वो एंजल हो, चाहे वो ज़ीरोधा हो या कोई भी ब्रोकर, जितने भी ब्रोकर आजकल वेब प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करते हैं उन सब में चार्टिंग टूल आता है। अब यहाँ पर आपको इंडिकेटर पे जाना होता है, ठीक है। अब मैं यहाँ पर जो मेरे प्लेटफॉर्म पे जो इंडिकेटर है मैं उसमें से आपको rsi indicator दिखाऊंगा, ठीक है। ये देखिए ऑसिलेटर का जो विंडो है, ये ऑसिलेटर वाले जितने भी इंडिकेटर हैं ना वो सब नीचे के विंडो में आते हैं, यानी कि अभी जैसे मैं अप्लाई करूंगा तो दिखाऊंगा। ये देखिए Relative Strength Index है, तो मैंने यहाँ पे इसको अप्लाई किया और ये यहाँ पे इसके इनपुट्स हैं, जो मतलब कि ये पूछ रहा है कितने पीरियड पे चेक करना है। पीरियड पे मतलब कितनी पुरानी कैंडल्स पे, चौदह पीरियड लिखा है तो पुरानी पिछली चौदह कैंडल्स से चेक करके उसके कैलकुलेशन करके लाएगा। अप्लाई टू यानी कि इंडिकेटर को जो अप्लाई करना है, यानी कि जो पुरानी कैंडल्स देखनी है उनका क्या देखना है, क्लोज, उनका ओपन प्राइस, उनका हाई प्राइस, उनका लो प्राइस, उनका मीडियन, उनका टिपिकल प्राइस या उनका वेटेड क्लोज प्राइस, ठीक है। इसको भी आप अपनी तरीके से सेट कर सकते हैं। मेजर जो लोग जिनको नहीं आता, जिनको नहीं पता कि अलग से पैरामीटर्स क्या चेंज करना है, वो डिफ़ॉल्ट के लिए 14 यूज़ करते हैं और अप्लाई टू को क्लोज यूज़ करते हैं, ठीक है। इसको कलर आप कोई भी कलर देना चाहो दे सकते हो, कितना भी मोटा इसको इसकी लाइन को करना चाहो वो यहाँ पे MT4 में कर सकते हो। बाकी ब्रोकर के प्लेटफॉर्म पे किस तरीके से वो थोड़ा देखना पड़ेगा। तो जब हम इसको अप्लाई करते हैं तो यहाँ पर आप देखेंगे, मैं आपको दिखाता हूँ एक चीज़, यहाँ पर ना दो लेवल दिए हुए हैं इसने, 80 और 70। इसको आप अपने हिसाब से चेंज भी कर सकते हैं, जैसे 70 और 30। मैं आपको दो अलग-अलग तरीके से बताऊंगा कि rsi का इस्तेमाल किस तरीके से अलग-अलग कर सकते हैं। पहला तो ये है जो अभी आप अपनी स्क्रीन पे देख रहे हो, ठीक है। इसमें क्या है कि मैंने rsi 14 पीरियड लगाया और ये ऊपर से नीचे जा रहा है, ठीक है। अभी मैंने 70 और 30 के लेवल्स यहाँ पे लगाए। पहला जो मेथड होता है उसमें लोग इसको एज अ ओवरबॉट और एज अ ओवरसोल्ड यूज़ करते हैं, ठीक है। यानी कि एक लेवल के ऊपर जाने के बाद जब ये वापस नीचे आता है तो उसको कंसीडर करते हैं कि अभी ओवरबॉट हो गया है, अब इसमें सेलिंग बन सकती है। ऐसे ही नीचे जाने के बाद जब ये ऊपर की साइड जाता है तो हम कहते हैं कि अब ये ओवरसोल्ड हो चुका है, अब इसमें बाइंग बन सकती है। जैसे मैं आपको दो लेवल दिखाता हूँ, ठीक है। यहाँ पर एक लेवल है आपका और यहाँ उसके बाद एक लेवल है आपका ये। यहाँ पर जब आप देखेंगे कि ये बिल्कुल बॉटम पे था और बॉटम से ऊपर की साइड गया, तो यहाँ पे इस तरीके से लेवल बन गया कि भाई ओवरसोल्ड हो गया, अब बाय बन सकती है कभी भी। उसके बाद जैसे ये ये नीचे ग्राफ गया, यहाँ पे ग्राफ लेकिन नीचे गया, लेकिन उसके बाद सडनली ऊपर गया और ये ऊपर जाके और टच हो गया इस लेवल को, यानी कि यहाँ के बाद इस लेवल के बाद अगर यहाँ से नीचे जाता है तो सेलिंग बन सकती है, क्योंकि ओवरबॉट हो गया, बहुत सारे लोगों ने खरीद लिया। ओवरबॉट और ओवरसोल्ड के लिए इसको इस्तेमाल करते हैं। ये तो है आपका पहला तरीका, ठीक है। दूसरा तरीका होता है जिसमें ये ओवरबॉट और ओवरसोल्ड को यूज़ नहीं किया जाता, उसमें स्ट्रेंथ को यूज़ किया जाता है कि अब इसकी स्ट्रेंथ कितनी बन रही है, ठीक है। उसके लिए हम क्या करते हैं, इन लेवल्स को हम चेंज करते हैं, ठीक है। ये तो पहला लेवल था जो मैंने आपको बताया ओवरबॉट और ओवरसोल्ड को किस तरीके से इस्तेमाल करना है। अब अगला जो इसमें मैं आपको दिखाता हूँ वो किस तरीके से कर सकते हैं आप, वो यहाँ पर जो लेवल है ना इनको आप अलग अलग लिख सकते हो, जैसे फिफ्टी फाइव लिख दिया और फोर्टी फाइव लिख दिया, ठीक है। अब इसको आप अप्लाई कर सकते हो। तो अब ये जो लेवल है ये क्या बता रहा है दोस्तों कि इस लेवल के ऊपर आपकी बाइंग बन जाएगी ऊपर वाले लेवल के, और नीचे वाले लेवल के नीचे सेलिंग बन जाएगी। तो जैसे मैं आपको और किसी एग्जांपल से आगे दिखाना चाहूँ तो यहाँ पर आप देखें, यहाँ पे आप देखेंगे कि 45 का लेवल जो टूटा तो उसके बाद मार्केट नीचे चली गई, डाउन चली गई, और उसके बाद आगे तक आप देखोगे यहाँ से लेके तो यहाँ पे यहाँ पे जस्ट टच किया और उसके बाद नीचे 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 ही जाती रही है, ठीक है। और यहाँ पे आके इसने बुलिश मूवमेंट दिया, ठीक है, इस लेवल पे यहाँ पे आके उसने बुलिश मूवमेंट दिया, तो यहाँ से यानी कि यहाँ से यहाँ तक अभी अगर आप प्रॉफिट की कैलकुलेशन करें तो यहाँ से और यहाँ तक जो आपको प्रॉफिट मिला वो लमसम 270 पॉइंट्स का था बैंक निफ्टी का, और, और ये दो दिन की 13 से 14 तक। तो इस तरीके से rsi को आप दूसरी तरीके से भी यूज़ कर सकते हैं। प्रॉफिटेबिलिटी इसमें आप, आपको अच्छी खासी मिल जाती है। कहीं भी मैं आज आपको चार्ट में दिखाना चाहूँगा तो यहाँ पे देखिए आप, यहाँ पे ये 55 के ऊपर गया और तो ये इसने यहाँ से प्रॉफिटेबिलिटी दी। अब अब क्या कर सकते हैं आपकी भाई 55 के ऊपर जाने पे बाय ले सकते हैं और 45 के नीचे जाने पे सेल ले सकते हैं। या बेसिकली इसका जो फंडा होता है वो होता है कि बुलिश और बियरिश इसको किस तरीके से माना जाता है। मैं यहाँ पे एक लेवल और बना देता हूँ, ठीक है। एक लेवल मैंने बना दिया यहाँ पे 50 का, ये 50 का, ये मिड लेवल है। मिड लेवल का मतलब कि 50 लेवल, जो 50 का लेवल है उस लेवल के ऊपर अगर मार्केट होती है तो वो पॉजिटिव मानी जाती है, और उस लेवल के नीचे अगर मार्केट होती है तो उसको बियरिश माना जाता है। इस तरीके से भी आप rsi के इंडिकेटर को यूज़ कर सकते हो। जैसे चार्ट में मैं दिखाऊं कि तीन लेवल यहाँ पे दिख रहे हैं, फोर्टी, फाइव, फोर्टी फाइव, फिफ्टी और फिफ्टी फाइव। तो 45 के लेवल के नीचे जब भी जाएगा आप बोलेंगे कि मार्केट नीचे जा सकती है, और 55 के ऊपर जाएगा तो हम कह सकते हैं कि मार्केट ऊपर जा सकती है। तो इस तरीके से भी इसको आप एनालाइज कर सकते हो। हर एक ब्रोकर के चार्ट में मिल जाएगा, कोई ज़्यादा टफ नहीं है, ठीक है, इसीलिए आपको समझ में आ जाएगा। यहाँ पर दो, मैंने आपको बता दिया दो तरीके से एनालाइज होता है। पहला ओवरबॉट और ओवरसोल्ड की कंडीशन में, उसमें रिवर्स कंडीशन पोजीशन लेते हैं हम, और दूसरा होता है आपका रेगुलर यानी कि स्ट्रेंथ देखने वाला। उसमें क्या है कि लोग अलग अलग यूज़ करते हैं स्ट्रेंथ को, कोई 55 45 करता है, कोई 60 40 करता है, कोई 70 30 करता है, तो अलग अलग हिसाब से इसको ट्रेड करते हैं। 70 30 वैसे मोस्टली वो लोग यूज़ करते हैं जो ओवर सोल्ड या ओवर बॉट देखना चाहते हैं, ठीक है। तो ये था कि भाई किस तरीके से आप rsi को यूज़ कर सकते हो। बहुत आसान है, इसमें पैरामीटर्स ज़्यादा होते नहीं है, इनपुट्स ज़्यादा होते नहीं है, सीधा सिंपल सा फंडा है। इसमें अगर आप जाएंगे तो पीरियड कौन सा डालना है और अप्लाई किस पे करना है, बस यही दो सेटिंग है, उसके अलावा कुछ नहीं करना है यहाँ पे, ठीक है। मिनिमम टू मैक्सिमम की रेंज दे रखी है, 0 से 100 के बीच दिखाना है भाई, तो वो इस तरीके से आराम से आपको दिखा रहा है, ज़्यादा कुछ नहीं है, बहुत ही आसान है। अगर स्टेप्स पे आप समझना चाहो तो 50 के ऊपर आप बाय समझ सकते हो और 50 के नीचे इसको सेल समझ सकते हो। अब क्या है कि अगर 50 के ऊपर और नीचे ही करते रहोगे तो उसमें क्या होगा कि ज़्यादा मतलब कि वो एक ही कैंडल पे बार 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 ऊपर नीचे भी हो सकता है, ठीक है, या एक दो कैंडल्स पे हो सकता है, इसलिए थोड़ा सा बफर रखा है हमने यहाँ पे, 55 किया और 45 किया, तो उसमें क्या होगा कि सिग्नल्स कम मिलेंगे, लेस सिग्नल्स मिलेंगे और प्रॉफिटेबल सिग्नल मिलेंगे। तो इस तरीके से आप rsi के इंडिकेटर को इस्तेमाल कर सकते हो। अब मैं बताता हूँ कि अगर आप ट्रेडिंग करना चाहते हो ऑटोमेटिक rsi के ऊपर, यानी कि आप चाहते हो कि 55 के ऊपर जैसे rsi जाए तो मेरे बाय हो जाना चाहिए, 45 के नीचे जैसे rsi आए मेरा सेल हो जाना चाहिए, तो उसके लिए आप हमारे प्लेटफॉर्म पे जा सकते हो। तो हमारे प्लेटफॉर्म पे जाने के लिए सबसे पहले आपको algocrab डॉट कॉम पे जाना है और वहां पर जाके अपना अकाउंट खोलना है, ठीक है। अकाउंट खोलने के बाद 6 दिन का फ्री ट्रायल मिलता है। ऑलरेडी मेरे पास अकाउंट है, मैं लॉगिन कर रहा हूँ। लॉगिन करने के बाद आपको जो चीज़ देखने को मिलेगी वो है डैशबोर्ड। ये आपको डैशबोर्ड है, इसमें अलग-अलग हमारी Strategies हैं, ठीक है, जिसमें से कोई भी स्ट्रेटजी आप चूज कर सकते हो। जैसे यहाँ पर आपको Relative Strength Index की स्ट्रेटजी मिल जाती है, ठीक है। प्राइस की बात करूं तो चौदह सौ निन्यानवे रुपये एक महीने का प्राइस है, बहुत ही नॉमिनल है। एक महीने लगातार ट्रेड होगा आपका चौदह सौ निन्यानवे रुपये पे करने के बाद। जीएसटी अमाउंट इसमें इंक्लूडेड नहीं है, वो आप इंक्लूड जब आप पे करने जाएंगे तो वो हो जाएगा। तो हमारे प्लेटफॉर्म पे आने के बाद सबसे पहले आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको देखना है कि भाई कौन से सिंबल मेरे लिए अच्छे हैं, ठीक है। उसके लिए आपको कहाँ जाना है, हीट मैप में जाना है। ये हीट मैप का सेक्शन है, स्ट्रेटजी सेक्शन में हीट मैप मिलेगा। हीट मैप पे जाने के बाद आपको Relative Strength Index को सिलेक्ट करना है। जैसे आप Relative Strength यूज करेंगे, यहाँ पर आपको बता देगा भी कौन से कौन से सिंबल में बढ़िया एक्यूरेसी आ रही है। देखो टाइटन में बता रहा है हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी आ रही है। ये टोटल टाइटन के सिग्नल्स हैं, ठीक है। इसमें यहाँ पर अगर आप डिटेल्ड में जाएंगे तो यहाँ पे दिखा रहा है कि सेल का सिग्नल आया था आपका एक तारीख को, एक तारीख को सेल का सिग्नल आया था। T P one S L का मतलब है टारगेट वन तक गया, उसके बाद स्टॉप लॉस लग गया, यानी कि जिन लोगों ने टारगेट वन यूज किया था उनका टारगेट लग गया। उसके बाद अगला सिग्नल आया, वो यहाँ पे देख सकते हो आप, ये भी, ये भी एक ही तारीख को आया, जो है बाय का सिग्नल एक उन्नीस सौ चौबीस रुपये में, जो कि यहाँ पर एग्जिट हुआ उन्नीस सौ अड़तालीस रुपये में, टारगेट थ्री तक अचीव हो गए इसके, चौबीस रुपये का प्रॉफिट। इस तरीके से अलग अलग सारे दिख रहे हैं आपको ज़्यादातर में।
आपको टी पी थ्री या फिर टी पी वन एस एल मिल रहा है। T P one S L का मतलब टारगेट वन के बाद स्टॉप लॉस लग गया। अब अगर आप टारगेट वन भी यूज़ करते हैं तो चार रुपये के आसपास आपको हर एक ट्रेड में प्रॉफिट मिलेगा, यानी कि चार सिंह चौबीस चौबीस ट्रेड में मिलेगा अगर आप कैश करते हो। अगर आप फ्यूचर करते हो तो उसके हिसाब से आप उनके लॉट साइज के हिसाब से मल्टीप्लाई कर सकते हो। तो मैं दोबारा से आता हूँ अपनी स्ट्रेटजी के ऊपर। यहाँ पर Relative Strength Index आपने सेलेक्ट किया, यहाँ से आप कोई भी सिंबल जिसमें आपको अच्छी खासी एक्यूरेसी दिखाई दे रही है, पॉइंट्स भी प्रॉफिट में पॉइंट्स कितने हो रहे हैं वो सब यहाँ पे लिखे हुए हैं ऑलरेडी, ठीक है। कितने रुपए का प्रॉफिट मिल रहा है, जहाँ पर सत्तर परसेंट एक्यूरेसी से लेके आपको अच्छे अच्छे सिंबल्स मिल जाएंगे। इवन साठ परसेंट एक्यूरेसी तक आप जा सकते हो, लेकिन उसमें थोड़ा सा रिस्क रहेगा कि कुछ सिग्नल्स में स्टॉप लॉस होंगे, कुछ में टारगेट होंगे, तो इस तरीके से भी आप जा सकते हो। तो अब जैसे यहाँ पर आपने यहाँ पे एक कोई भी स्ट्रेटजी चूज कर ली, मान लो आपको लगता है कि भाई मेरे लिए टाइटन बढ़िया है, ठीक है। अब टाइटन बढ़िया है तो आप क्या करोगे, आपको टाइटन का सिंबल लगाना पड़ेगा, लेकिन उससे पहले आपको क्या करना है, इंपॉर्टेंट चीज़ इस प्लेटफॉर्म में होती है ऑथेंटिकेशन, ठीक है। ऑथेंटिकेशन का मत, मतलब ब्रोकर के प्लेटफॉर्म के साथ अपने आप को लिंक करना, यानी कि algo trading को अटैच करना अपने ब्रोकर के प्लेटफॉर्म के साथ। तो उसके लिए यहाँ पे अलग अलग ब्रोकर्स हैं हमारे, ठीक है। फाइव पैसा है, Alice ब्लू है, एंजल है, बसन है, एनरिच है, फिनडॉक है, ठीक है। कोई भी आप अकाउंट यहाँ पे यूज़ कर सकते हो, ठीक है। मैं यहाँ पे आपको टोकन लेके दिखाता हूँ। जैसे अभी मैंने पेटीएम सेलेक्ट किया है, अगर मैं गेट एक्सेस टोकन पे जाऊँगा तो मुझे पेटीएम की वेबसाइट पे लेके जाएगा। यहाँ मुझे अपनी पासवर्ड डालनी है, ठीक है, paytm money का जो पासवर्ड है वो मैंने डाल दिया। उसके बाद ये मेरे से पिन मांग रहा है, वो मैंने डाल दिया। उसके बाद ये क्या करेगा, रीडायरेक्ट करके हमें वापस algo crab पे ले जाएगा और हमें एक टोकन दे देगा। तो ये जो टोकन हमें मिला है ना, नीचे जो आ रहा है आपको देख रहा हो, ये आज का टोकन है हमारा। वैलिडेट टोकन पे क्लिक करके हम क्रॉस वेरीफाई कर सकते हैं टोकन वैलिड है या नहीं। एक्सेस टोकन वैलिड बता रहा है, इसका मतलब कि जो हमें टोकन मिला है वो एकदम करेक्ट है और आज की ट्रेड हमारी परफेक्टली हो जाएगी। अब ये काम आपको रोज़ डेली करना है आठ से नौ के बीच, चाहे तो आप मोबाइल से कर सकते हो, चाहे तो आप डेस्कटॉप से कर सकते हो। अगर आप मोबाइल से करना चाहते हो तो गूगल प्ले स्टोर पे जा सकते हो। गूगल प्ले स्टोर पे जब आप जाओगे तो वहाँ पर आपको algo crab सर्च करना होगा एप्लीकेशंस में जाके। जैसे ही आप algo crab सर्च करेंगे, ये रही हमारी एप्लीकेशन, इसको आप इंस्टॉल कर सकते हो। इंस्टॉल करने के बाद आप इसमें लॉगिन या रजिस्टर कर सकते हो और रजिस्टर करने के बाद भी आपको छः दिन का ट्रायल मिलेगा, ठीक है। अब मैं प्लेटफॉर्म पे वापस आ रहा हूँ, यहाँ पर मैंने टोकन ले लिया। अब मैं आपको बता रहा हूँ कि किस तरीके से आपको ऑटोमेट करना है। उसके लिए सिंपल तरीका है, कुछ नहीं करना, बहुत आसान है। तो आपको कस्टमाइज स्ट्रेटजी पे जाना है, उसके बाद आपको क्रिएट सिंबल करना है, यहाँ पे स्ट्रेटजी सिलेक्ट करनी है। मैं Relative Strength Index सेलेक्ट कर रहा हूँ। तो अब मुझे टाइटन में ट्रेड करना है तो मैं यहाँ पे टाइटन सिलेक्ट करूँगा, ठीक है। टाइटन का मेरे पास ये कैश का आ गया, फ्यूचर करना है तो मैं टाइटन यहाँ पे फ्यूचर भी कर सकता हूँ, ठीक है। मैंने यहाँ पे टाइटन जे यू एल लिखा तो यहाँ पे टाइटन का फ्यूचर आ गया, इसको मैं सिलेक्ट कर लूँगा। इसके बाद ऑप्शन है प्रोडक्ट टाइप का, रेगुलर करना है, ब्रैकेट ऑर्डर करना है, कवर ऑर्डर करना है। रेगुलर करना है रेगुलर पे क्लिक करो, ब्रैकेट ऑर्डर करना है ब्रैकेट ऑर्डर पे क्लिक करो, कवर ऑर्डर करना है कवर ऑर्डर पे क्लिक करो। रेगुलर ऑर्डर पे मैं सिलेक्ट कर रहा हूँ। इंट्राडे ट्रेड करना है तो एम आई एस करो, ठीक है। अगर आप कैश में ट्रेड करोगे तो एम आई एस या सी एन सी करोगे, अगर आप फ्यूचर में ट्रेड करोगे तो एम आई एस या एन आर एम एल करोगे। एन आर एम एल मतलब कैरी फॉरवर्ड, एम आई एस मतलब इंट्राडे, ऐसे ही सी एन सी मतलब कैश एंड कैरी और एम आई एस मतलब इंट्राडे, ठीक है। एम आई एस ट्रेड करना है मान लीजिए आपको तो एम आई एस कर सकते हो, नॉर्मल करना है तो नॉर्मल।
ठीक है। उसके बाद आपने क्वांटिटी डालनी है, जितनी भी क्वांटिटी होती है, मान लीजिए ढाई सौ होती है तो ढाई सौ क्वांटिटी पूरी लिखनी है यहाँ पे। तो उसके बाद यहाँ पे आ गया ट्रेड टाइप, मार्केट ऑर्डर करना है, लिमिट ऑर्डर करना है, सेल मार्केट करना है, मार्केट ऑर्डर बेस्ट रहता है, ठीक है। स्टॉप लॉस आपको एनेबल करना है ऑन, ऑलरेडी ऑन है, और टारगेट वन भी यहाँ पे ऑलरेडी ऑन है। आपको टारगेट ऑफ करना है, स्टॉप लॉस ऑफ करना है तो आप कर सकते हो, लेकिन वो रिस्की रहेगा, ठीक है। टारगेट टू या टारगेट थ्री कोई भी सिलेक्ट करना है तो इस तरीके से सिलेक्ट कर सकते हो। जो टारगेट सिलेक्ट करोगे उसी टारगेट पे आपका ट्रेड कटेगा, ठीक है। यहाँ पे मैं टारगेट वन सिलेक्ट करके सेव कर रहा हूँ। तो जैसे ही हम लोग यहाँ पे सेव करते हैं तो ये एक कार्ड बन के आता है। इस कार्ड में आपको क्या करना है, इस कार्ड में दोस्तों आपको सिर्फ और सिर्फ इसको स्टार्ट करना है, बस और कुछ नहीं करना। स्टार्ट करने के बाद अपने आप इसका ट्रेड लेना शुरू कर देगा। कभी भी ट्रेड आएगा अपने आप ट्रेड हो जाएगा, आपको कुछ भी नहीं करना पड़ेगा। सिर्फ आपको एक ही काम करना है, सुबह सुबह आके ऑथेंटिकेशन में यहाँ पे टोकन लेना है, ठीक है। मोबाइल से लो चाहे डेस्कटॉप से लो, कहीं से भी आप ले सकते हो। इसके अलावा कुछ नहीं करना, ट्रेड अपने आप होती रहेगी, पूरे महीने आपका लगातार चलता रहेगा ट्रेड। आशा करता हूँ मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको समझ में आ गई होगी, सारा चीज़ आपको समझ में आ गया होगा। अगर आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके जाना, और आप छः दिन का ट्रायल ले सकते हो। जैसे ही आप रजिस्टर करोगे डिफ़ॉल्ट आपको ट्रायल मिल जाएगा, कुछ भी और करने की ज़रूरत नहीं है आपको। मिलता हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care and happy trading.